नमस्कार दोस्तों, आपने जैसा थंबनेल में देखा था वाई गुरुकुल वाई धुरीना। आज के इस युग में क्यों धुरीना जरूरी है और क्यों गुरुकुल जरूरी है। अगर आपको ऑनलाइन लेना है तो धुरीना ही क्यों जरूरी है, और अगर आपको ऑफलाइन पढ़ना है तो गुरुकुल ही क्यों जरूरी है। मैं मेरा अनुभव आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। सबको पता है कि गुरुकुल कौन चलाता है, सुभाष जी सर चलाते हैं, ठीक है। ऐसा मान लो कि एक तरह से सेवा ही हो रही है और कुछ नहीं है। और बता दो राजस्थान में कहीं पर भी चलता है क्या ऐसा सिस्टम? कहीं नहीं चलता है। ये एक विद्यार्थी के हित के लिए ही काम किया जाता है, लेकिन क्या है, लोग इनकी घृणा करने लग जाते हैं। लोगों से प्रशंसा किसी आदमी की नहीं होती है, लेकिन जो मेरे विचार है, मेरा अनुभव है, मैं वहाँ खुद गया हुआ हूँ, तो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। तो सबसे पहले बात करते हैं कि आजकल के जो बच्चे हैं वो पढ़ाई का माध्यम सुभाष जी को ही क्यों चुनते हैं, ठीक है। गुरुकुल में कम फीस में, सबको पता है कितनी फीस है, नाम मात्र किसको बोलते हैं, ये इन्होंने साबित करके दिखा दिया कि नाम मात्र यानी ग्यारह सौ रुपये में देखो ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों, ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों, यानी कम फीस में उचित शिक्षा, बढ़िया शिक्षा। और क्या, ग्यारह सौ रुपये में दो दो तीन तीन टीचर की हर एक सब्जेक्ट, हर एक सब्जेक्ट दो दो तीन तीन टीचर की। वहां के जो शिक्षक हैं वो एक स्टूडेंटों से क्या करते हैं, व्यक्तिगत रूप से जुड़ते हैं। कैसे जुड़ते हैं, मैंने खुद ने देखा है। वहाँ के एक टीचर थे, मैं उनका नाम तो नहीं ले सकता, लेकिन मैं आपको बता दूं तो मैं खाना खा रहा था तो वो टीचर भी आया था वहाँ पे, सुनना आप ध्यान लगाकर, और वहाँ पे आया, प्लेट ली और खाना खाने बैठ गए। कोई बात नहीं, लेकिन मैं जब वहाँ गया तो देखा ये सिस्टम, पहले पहले दिन मुझे ये पता नहीं था। तो उसके बाद खाना खा लिया, खाने के बाद जो प्लेट होती उस प्लेट को खुद धोकर वहाँ पे रखे। मैंने सोचा यार, सोचने पर मेरे को मजबूर कर दिया कि इतने अच्छे टीचर विद्यार्थियों के साथ बैठकर खाना खाते हैं, ठीक है। दूसरी चीज़, शिक्षक के साथ साथ जो सुभाष जी सर हैं उनकी फैकल्टी के साथ साथ वो भी एक व्यक्तिगत रूप से जुड़े रहते हैं। ये नहीं कि वो आज इतने बड़े आदमी हो गए ये वो, जैसे दुनिया में हम सुनते हैं, जैसे हम बाहर उनकी बातें सुनते हैं, वैसे बिल्कुल नहीं है। वो एक दिल के बड़े ही धन्य आदमी है। कैसे? एक तो वो खुद, जैसे कोई भी बच्चा जाकर अगर बोल दे कि सुभाष जी मेरी ये प्रॉब्लम है या मुझे यहाँ का क्लाइमेट सेट नहीं हुआ, तो वो उनको पीस वापस कर देते। लेकिन मैंने कई जयपुर जोधपुर कई संस्था देखी है, अगर वहाँ का बच्चा गिड़गिड़ाए ना फिर भी पीस वापस नहीं मिलती। क्यों नहीं मिलती? क्योंकि वहाँ का सिस्टम ही ऐसा है। और सिस्टम को बदलाव के लिए ही आज हमारे पास एक विकल्प है, और वो विकल्प है कौन सा? गुरुकुल सुभाष जी। ऐसा करना जरूरी था राजस्थान में, क्योंकि लोगों को लूटा जा रहा था राजस्थान में।
और वास्तव में शिक्षा इन्होंने बता दिया कि पैसों में कुछ नहीं होता, बिना पैसे भी पढ़ाई हो सकती है। और मैंने खुद ने देखा है लगभग बच्चों के 99% बच्चों के राजस्थान में धुरीना ऐप परचेज किया हुआ है। और सुनो, परचेज तो किया हुआ है, परचेज तो लगभग कर लेते हैं आजकल, इतनी स्थिति लोगों को ख़राब नहीं होती, कोई से को मतलब किसी को छोड़कर, लगभग 10% बच्चों को छोड़कर। लेकिन मैंने और भी राजस्थान में ऐप चलते चलते तो हैं ही, कंपटीशन में तो आए गए लोग, लेकिन मैंने बाकी ऐप देखे, वो डाउनलोड किए तो हुए हैं, डाउनलोड तो कर लिए उन्होंने मोबाइल, लेकिन परचेज नहीं किए। क्यों? उनकी फीस थोड़ी हाई है। तीसरी चीज़, अगर यहाँ पर कोई आर्थिक रूप से अगर बच्चा आ जाए, आर्थिक रूप से जो कमज़ोर है और यहाँ पर भी पढ़ना चाहते हैं, तो उनको भी subhash charan वहाँ पर सुविधा देते हैं और उनके रहने की भी व्यवस्था करते हैं और उनके लिए उचित शिक्षा और उन्हीं के साथ बैठकर उनको उसको मतलब एक परसेंट भी ऐसा नहीं लगना चाहिए कि मैं फ्री पढ़ रहा हूँ, ऐसी उन्होंने व्यवस्था कर रखी है। उनके साथ ही बैठा के उन उस बच्चे को पढ़ाते हैं, मुफ्त कोचिंग करवाई जाती है और उसी को ही ऑनलाइन कोर्स दिया जाता है, यानी जैसे बाकी बच्चों को दिया जाता है वैसे ही इसको दिया जाता है, ठीक है। और ऑफलाइन के साथ ऑनलाइन सुविधा भी फ्री दी जाती है, ना मात्र ग्यारह सौ रुपये। अरे आप सोच लो यार, छः हज़ार बच्चों में आपके घर पे छः हज़ार बच्चों को बुलाओ, बुला लिया, छः हज़ार लोगों को बुलाओ, छः हज़ार लोगों से ग्यारह सौ रुपये लो और चार पाँच छः महीने तक उसको पानी पिलाओ, आपके घर से लगेंगे पैसे पानी पानी के। ग्यारह सौ रुपये में क्या परवड़ता है? कुछ नहीं परवड़ता है। उसके बाद गुरुकुल के जो शिक्षक की जो गुणवत्ता के साथ साथ व्यक्तिगत रूप से बच्चों से अच्छा व्यवहार भी करते हैं कि भाई अगर समझ में ना आए तो पांच बार पूछ लो। उन्होंने कहा है कि अगर हमें भले ही छः महीने लग जाए कोर्स करवाने में, लेकिन हम यहाँ से सिलेक्शन देंगे। कहाँ से? गुरुकुल से। उनका एक उद्देश्य है, उद्देश्य है कि सबको शिक्षा मिलनी चाहिए और सब शिक्षित होना चाहिए। ये नहीं कि कोई पैसों के अभाव में पढ़ नहीं पा रहा है, तो सबको शिक्षा मिलनी चाहिए। और कम फीस में वहाँ पर सबसे बढ़िया बात यह है कि आप कहीं पर भी रह सकते हो, हॉस्टल सुविधा, हॉस्टल सुविधा इतनी अच्छी है। और हॉस्टल में खुद सुभाष जी वहाँ पर आके बच्चों को चेक करते हैं कि पढ़ाई कैसी चल रही है, खाना अच्छा मिल रहा है या नहीं मिल रहा है। जैसे आप घर पे रहते हो ना, वैसे सिस्टम है वहाँ पे। वहाँ का जो वातावरण है, आप ऐसे मान लो, मैंने तो खुद ने जो मेरे साथ अगर मेरे को कोई वहाँ पे देखा हो तो मैं खुद बता दूं कि मैं जब वहाँ गया था और मेरे साथ दोस्त थे, सीकर के थे, खाटू श्याम जी के थे, तो उन्होंने कहा था कि यहाँ कैसा लग रहा है, तो मैंने कहा मेरे को यहाँ पर मेरे गांव के जैसा वातावरण लग रहा है, ठीक है, इतना अच्छा है। और गुरुकुल का इतना अच्छा सिस्टम है वहाँ पे, इतनी अच्छी व्यवस्था है, इतने बच्चे होते हुए भी इतने बढ़िया व्यवस्था उन्होंने कर रखी है।
और पारिवारिक माहौल भी है वहाँ पर। ऐसे नहीं कि कोई टीचर अच्छा नहीं पढ़ा रहा है फिर भी वो क्लास में आ रहा है और वहाँ पर बोल रहा है, लेकिन नहीं, बच्चे व्यक्तिगत रूप से जुड़े हुए हैं स्टूडेंट शिक्षकों से, और वो भी व्यक्तिगत रूप से जुड़े हुए हैं। वो एक विद्यार्थी की तरह पढ़ाते हैं, यानी एक विद्यार्थी को खुद से जोड़ते हैं और उनका जो उनकी प्रॉब्लम है वो सोल्व करते हैं, ठीक है। सुभाष जी सर एक बात बता दूं, उस दीपक के समान है जो स्वयं जलकर बच्चों को क्या करते हैं, प्रकाशमान करते हैं। क्या करते हैं, प्रकाशमान करते हैं। खुद तो एक दीपक है जो खुद जलकर, यानी यार आप सोच लो ना, सुबह आठ बजे से लेकर शाम को मैं खुद देखता हूँ दस ग्यारह बजे तक यार क्लासें आती हैं उनकी, है कि नहीं। लेकिन फिर भी लोग क्या करते हैं, कमियाँ निकालते हैं। अरे आप और सोचो, धुरीना पर नाम मात्र बिल्कुल कम फीस, यानी आप अगर कहीं होटल में खाना खाने जा रहे हो तो आपने अगर अच्छी सी होटल में, थोड़ी सी अच्छी होटल होटल में अगर खाना खाया ना, तो वहाँ पर भी पाँच सौ छः सौ रुपये हो जाते हैं, और यहाँ पर पाँच सौ छः सौ रुपये में पूरा कोर्स दिया जा रहा है। वो भी कितने, आपको पता ही है, एग्जाम एग्जाम यानी एक डेढ़ साल। और सबसे बड़ी बात देखो, जैसे rajsthan police का भी पीछे जो एग्जाम हो गया, आज लगभग उस एग्जाम को चार पाँच महीने हो गए, अभी तक उन्होंने कोर्स नहीं हटाया। बीएसटीसी का कोर्स देख लो, अभी तक नहीं हटाया, वापस वो आ गए क्या एग्जाम। पीटीटी का देख लो, नए परचेज करने लगे लेकिन वो पुराना वाला नहीं हटा, पढ़ लो यार कोई बात नहीं, ठीक है। उसके बाद सुभाष जी खुद अपने मुंह से अपनी कभी तारीफ नहीं करते, कहते हैं कि मैं अपना काम करता हूँ और अगर अच्छा होगा तो अपना आप ही रिजल्ट आ जाएगा इसका, ठीक है। और उनका मानना है सुभाष जी का कि प्रत्यक्ष को प्रमाण की आवश्यकता नहीं होती। किसकी? प्रत्यक्ष को प्रमाण की आवश्यकता नहीं होती। अब मैं बात कर लेता हूँ ऑनलाइन और ऑफलाइन ही क्यों जरूरी है और धुरीना और गुरुकुल क्यों जरूरी है। यानी मतलब ये तो मैंने बता दिया कि वाई धुरीना वाई गुरुकुल। गुरुकुल क्यों जरूरी है? क्योंकि वहाँ का क्लाइमेट अच्छा है, एक तो कम फीस में दोनों कोर्स आपको मिलते हैं, ठीक है। अभी तो क्या लॉकडाउन लगे इस कारण बंद है, लेकिन आप धुरीना पर देखो जाओ, बहुत ही कम फीस में, बहुत ही कम पर आराम से जाके प्ले स्टोर से आप डाउनलोड कर सकते हो धुरीना को। और वहाँ पे आप और नॉर्मल जाकर राजस्थान पर क्लिक करना, राजस्थान में ऐसे आप निकालोगे ऐप तो वहाँ पर चार सौ, पाँच सौ, छः सौ, सात सौ, अभी आप लगता है ऑफर चल रहा है तो आपको आराम नॉर्मल आपको मिल जाएगा। अब आपको ऑफलाइन चुनना है या ऑनलाइन चुनना है ये मैं बता देता हूँ क्यों चुनना है। ऑनलाइन, ऑनलाइन में एक तो आपको आने जाने का टाइम बच जाता है, ऑनलाइन कोर्स अगर आप घर बैठे लिए हो तो, ठीक है। दूसरी, छुट्टी लेने के लिए नौबत नहीं आती। क्यों नहीं आती? क्योंकि अगर आप ऑफलाइन में जा रहे हो और दोस्त तो मिल जाते हैं तो उन्होंने कह दिया आजा चाय पीते हैं, तो गया, एक क्लास तो गई। और अगर उसने कह दिया चल घूम के आते हैं तो पूरा दिन गया।
दूसरी चीज़, ऑनलाइन आज के टाइम में धुरीना बहुत ही सस्ता मिल रहा है। और सबसे पहले विद्यार्थी की जो लाइफ है वो एक स्ट्रगल की लाइफ है और वो सबसे ज़्यादा पैसे ही देखता है, इसलिए नॉर्मल फीस पर, एकदम नॉर्मल पर धुरीना पर मिलता है कोर्स, ठीक है। और डिजिटल डिजिटल आज दुनिया है तो हमको डिजिटल से जुड़ना भी चाहिए। और लगभग बच्चों के पास आज धुरीना डाउनलोड है और इसका जो श्रेय है हम subhash charan को देना चाहते हैं, जिन्होंने अच्छा काम किया। और उनके पास राजस्थान की, मैं तो मानता हूँ बेस्ट फैकल्टी है, मैं तो मानता हूँ, ये मेरा मानना है कि राजस्थान की बेस्ट फैकल्टी है। मैं एक दो जैसे आपको टीचरों के नाम भी बता देता हूँ, जैसे हमारे नारायण जी गुजर हैं, रमाकांत जी शर्मा हैं और सुभाष जी खुद हैं ही, और हमारे राजनीति के उनका क्या नाम है, जारोड़ा राय सिंह जी, और उसके बाद मैं बात करता हूँ हमारे हिंदी के भवानी सर और नरेश जी मैथ के, बहुत अच्छे अच्छी फैकल्टी है, सब जानते होंगे इनको। और यहाँ पर क्या है आपको मैं बता दूँ ऑनलाइन के फ़ायदे क्या है आपको धुरीना के। धुरीना में ये सिस्टम है, जैसे मैं बताना नहीं चाहता फिर भी मैं, लेकिन धुरीना की बता देता हूँ मैं। धुरीना के मैं इसलिए बता देता हूँ कि धुरीना पर जैसे आपको मान लो आप क्लास ले रहे हो और मैथ की क्लास ले रहे हो और आपको डाउट क्लियर नहीं हुआ तो आप वीडियो को वापस ले जाकर देख सकते हो। लेकिन अगर आप गुरुकुल में बैठे तो वहाँ पूछ सकते हो, लेकिन यहाँ पर क्या फ़ायदा है, आप वीडियो को तीन बार, चार बार, पाँच बार, दस बार, कब कितनी भी बार देख सकते हो। और ऑफलाइन के बाद, ऑफलाइन में हम क्या करते हैं, जैसे कोई अनुपात का टॉपिक चल रहा है और अनुपात में जैसे हमको कोई डाउट है और डाउट को हमको क्लियर करना है तो हम एक बार तो वहाँ पर खड़े होके पूछ सकते हैं, दो बार पूछ सकते हैं, तीन बार पूछ सकते हैं। ये मैं गुरुकुल की नहीं कर रहा हूँ, सभी संस्थाओं की कह रहा हूँ, ठीक है। तो वहाँ पे हम पूछ सकते हैं, लेकिन अगर आपने कोर्स परचेज किया है, ठीक है, तो आप वहाँ पर दो बार, चार बार, पाँच बार वहाँ पर उस वीडियो को देख सकते हो अगर आपको समझ में नहीं आई तो, ठीक है। उसके बाद आप एक धुरीना से जुड़कर अपने करियर को नेक्स्ट लेवल पर ले जा सकते हो, ये मेरी गारंटी है। यानी बढ़िया तैयारी कर सकते हो आप एक धुरीना ऐप से जुड़कर, ठीक है दोस्तों। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और इस चैनल को सब्सक्राइब भी करना। मैंने कभी नहीं बोला, मैंने आज ही बोला शेयर और सब्सक्राइब करने के लिए। तो मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ सुभाष जी सर को, और जय हिंद, राम राम।